MPK शिपुरी की छात्रा के कोटा में किड्नैपिंग वाले मामले में हो गया नए खुलासा और इस नए खुलासे के बाद पुलिस भी हैरत में है दरासल पूलिस जब इस पूरे मामले का खुलासा कर रही थी तो पुलिस अधिकारी बताते हुए भी इस बात पर हैरान थी कि आखिरकार छात्रा को अपने साथ ले जाने वाले कौन थे और कैसे ये पूरी कहानी जो है वो खुल गई है इस कहानी में कौन से करदार हैं किसने रची किड्नेपिंग की साज़िश या कहानी तो कुछ और ही है ये सुनिए वरिष्ट पुलिस अधिकारी से हमने अनुसंधान किया है उसमें यही अपडेट आई मिली है हमें कई हमें इस तरह के साक्षे मिले हैं जिसमें ये सामने आता है कि बच्ची के साथ कोई भी अपराद नहीं हुआ है कोई अपरादिक गतिविदी नहीं कारित की गई है किसी तरह का अपहरण नहीं हुआ है तो जो घटना है ये एक तरह से अभी तक हमारे सामने जितने भी साक्ष है उसे जूठी प्रतीत होती है जो CCTV मिला है जो चल रहा है मीडिया पर मैं उसकी पुष्टी नहीं करती हूँ किन्तु ये बात जरूर है कि वो जैसे पिछली अगस्त को तीन अगस्त को जो बच्ची है अपनी मा के साथ यहां पर आई थी कोचिंग इंस्टिट्यूट में अपने को इन्रोल कराने के लिए माता जी उसकी वापिस शिवकूरी उसी दन चली गई थी और यहीं पर एक जो हॉस्टिट है वहां पर वो रुकी थी तीन दिन तीन चार पाच को उसके पश्चात वो वापिस इंदौर चली गई थी तो वरिष पुलिस अधिकारी की बात सुनी आपने काफी एहरान करने वाली बात है किड्नेपिंग थी ही नहीं कहानी तो कुछ और निकली जिस चात्रा को धूड़ने में दो राजियों की पुलिस लगी थी MP और राइस्थान की पता चला कि यह किड्नेपिंग का मामला है ह भी नहीं खुद छात्रह और उसके दोस्तों ने मिलकर इसे किड्लेपिंग का रंग दिया ताकि घर वालों पर दवाव बने और पैसे आope लेकिन पैसे चाहिए क्यों थे छात्रा को, किड्नेपिंग की साजिश क्यों रची गई, कैसे दोस्तों को साथ मिलिया, ये भी सुनिये उसके साथ वो दोस्त है, उनमें से जो एक दोस्त है, वो हमें इन दौर में मिल गए है और उन्होंने जो अभी तक घटना बताई है, वो यहीं बताई है कि बच्ची है और उसके साथ जो मित्र है, वो दोनों दूसरी विदेश में जाना चाहा रहे थे, उनका यहां पर उनको लग रहा था, पढ़ाई वो नहीं कर पाएंगे, इसके लिए उन्हें पैसों की जुर आ रहे हैं कि क्यों साजेश रची गई और पूरी कहानी तो कुछ और निकली, द्रसल यह मामला इतना ज़्यादा चर्चत उसरक्षा का सवाल है, जल से जल आरूपियों को पकड़ा जाए और इस किड्नेपिंग में बड़े अपराधी शामिल हो सकते हैं, ऐसी आशंका जि लेकिन यहां पर कहानी कुछ और ही निकली, जैसा मैंने पूरी बात पुलिस की सुनवाई आपको परिश्त अधिकारी जो है, एस्पी मेडम, तो पूरी कहानी में, हाला कि अभी पुलिस ने अपील की, कि वो छात्रा और उसके दोस्त सामने आ जाए, क्योंकि सवाल उनकी स तो रक्षा कई ही है, क्योंकि पुलिस को थियोरी तो समझ में आ गई है, और अब पुलिस उनके जल्दी आने की कामना कर रही है, और काम्याबी की उम्मीद भी जता रही है, कोटा से आप तक ख़वर पहुचाई है, चेतन गुर्जर ने, आप देखते रहे हैं पुलिस, को कि अूर कई स्पाने कामना कर रहे है, फ्यक्ति आप देखते हैं, और कि नचई है, और क्जमाना कामना कामना क्वें चिर एस लिएरा पन्श कर रहे हैं, हविए संटे कैस्ट्पक्ति विर पार्प में गες पोड़ी जावाशना दोने हैंथ yields भी में जाने जारा कर ड़ू